Hello everyone, the political master में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, class 9th और class 11th में जो भी स्टूडेंट इस साल फेल हुए थे उन सभी के री एग्ज़ाम जो है दोस्तों अब करवाए जा रहे हैं। और जिन भी विषय में जो भी छात्र छात्राएं फेल हुए थे उस विषय से संबंधित जो प्रोजेक्ट है, जो प्रश्न पत्र है, सभी छात्रों के पास भेजे जा चुके हैं, जिन्हें सोल्व करके 5 जुलाई तक जमा करना है। और इसी प्रोजेक्ट से संबंधित दोस्तों छात्रों में बहुत कन्फ्यूजन है कि प्रोजेक्ट को कैसे करें, इसे सोल्व कैसे करें, किस पेज पे करना है, ए फोर सीट का प्रयोग करें या नहीं करें, सिंपल पेपर का प्रयोग करें, यदि ए फोर सीट का प्रयोग करना है तो लाइनिंग वाला पेज का प्रयोग करें, प्लेन वाले पेज का प्रयोग करें। तो दोस्तों इस वीडियो में सारी कन्फ्यूजन दोस्तों हम दूर कर देंगे। तो इस वीडियो को एंड तक देखें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को दोस्तों लाइक कर दें और इसे शेयर भी कर दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे class 11th में जो प्रोजेक्ट आया और वो है इको की हम बात करेंगे। दोस्तों इको के एग्जांपल लेंगे। सभी जो विद्यार्थी हैं सभी को अपने विषय से संबंधित प्रश्न मिला है, लेकिन सभी को इसी प्रकार से सोल्व करना है जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर बताने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले तो शुरू करते हैं और देखते हैं class 11th में इको में कौन कौन से क्वेश्चन मिले हैं छात्रों को करने के लिए। तो जैसे दोस्तों हमारे पास तीन प्रश्न हैं class 11th में, तीन छात्र होंगे जो भी इको, इको में फेल होंगे, उन छात्रों को इसी आधार पर प्रश्न करने के लिए मिला हुआ है। पहला क्वेश्चन दोस्तों ये है, पहला क्वेश्चन पूछा गया कि कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान मानव पूंजी निर्माण की चुनौतियां और अवसर। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो भी आपको क्वेश्चन मिला है उसे आपको सही से करना है, पहले उसे समझें और फिर उसका उत्तर लिखना शुरू करें, राइट। क्योंकि इस क्वेश्चन से संबंधित प्रश्न जो है दोस्तों आपसे पूछे जाएंगे, ये भी पूरी साफ तरीके से लिखा गया है जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जा रहे हैं। यानी जो भी आप प्रोजेक्ट कर रहे हैं, जो भी प्रश्न कर रहे हैं, उससे संबंधित प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। तो आप कॉपी पेस्ट ना करें। यदि कॉपी पेस्ट करें तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए जो भी आप लिख रहे हैं, राइट। सिर्फ कॉपी पेस्ट करने में ना लग जाएं। आप गूगल का प्रयोग कर सकते हैं और भी बुक्स का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन जो भी आप लिखें उसके बारे में आपको वो चीज़ें पता होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर दोस्तों कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान मानव पूंजी निर्माण की चुनौती और अवसर। तो सबसे पहले दोस्तों कि मानव पूंजी निर्माण है ये आपको पता होना चाहिए, इसके बारे में आपको लिखना है। उसके बाद दोस्तों आपको बताना है कि महामारी क्या है, कोविड नाइन्टीन क्या है, महामारी क्या होती है। तो ये सब आपको दोस्तों गूगल पे तो आराम से मिल जाएगा और आपको लिखना है और उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और जो क्वेश्चन, जो पेज, जो पेपर करना है दोस्तों वो 30 से 40 पेज का करना है, राइट। 30 से 40 पेज के आपके प्रोजेक्ट होने चाहिए। और याद रखना है, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, जो भी आप करें वो आपको पता होना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा गया है, कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान विपरीत प्रवासन के कारण और परिणाम। तो दोस्तों कोविड नाइन्टीन महामारी के, के बारे में आपको पता है, जब 2020 में महामारी आई, कोविड नाइन्टीन में महामारी आई, तो हमें पता था कि हमने इसके बारे में पूरे पर देखा कि किस प्रकार लोग प्रवासन कर रहे हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको विपरीत प्रवासन के बारे में पता होना चाहिए। दोस्तों विपरीत प्रवासन होता क्या है? अगर हम विपरीत प्रवासन की बात करें तो विपरीत प्रवासन क्या होता है दोस्तों, एग्जाम्पल के लिए ग्रामीण से लोग शहरों की तरफ क्या करने के लिए आते हैं, पैसा कमाने के लिए आते हैं, है ना, अच्छी जीवन जीने के लिए आते हैं, ताकि वो रोज़गार प्राप्त कर, कर सके और अपने सभी को एक अच्छा एक अच्छी लाइफ दे सके ताकि वो विकास कर सके। तो इसलिए लोग गांव से शहर की तरफ आते हैं। लेकिन कोरोना महामारी के दौरान क्या हुआ दोस्तों, लोग मजबूर हो गए शहर से गांव की ओर पलायन करने के लिए, राइट। यानी शहर लोग गांव से शहर आते कमाने के लिए, लेकिन अब लोग शहर से गांव जाने लगे। क्यों? क्योंकि कोरोना की वजह से सभी काम धंधे बंद हो गए। इसे ही कहा जाता है विपरीत प्रवासन, यानी शहर से गांव की ओर जाना, ठीक है। ये आपको पता चल गया। तो इससे ये सारी चीज़ें दोस्तों ना आपको आपको सब पता है। यदि आपने इसे जो भी आपने देखा है, अगर आपने अपने शब्दों में इसे उकेर दिया तो इससे अच्छा प्रोजेक्ट कुछ भी नहीं हो सकता। और आपको अपने इससे संबंधित सब्जेक्ट के बारे में सब कुछ पता होगा तो आप आसानी से अच्छे से पास हो सकते हैं। इस तरह आपको प्रश्न करना है। दोस्तों कोविड नाइन्टीन का जो पेपर आया, जो कोविड नाइन्टीन से जो प्रश्न पूछे गए हैं, बहुत ईजी तरीके से पूछे गए हैं। आप इसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं क्योंकि इसके बारे में आपको हर एक चीज़ पता होगी। इसी प्रकार कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान मनरेगा ने क्या रोल अदा किया? तो दोस्तों मनरेगा क्या है, है ना, महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, कब लागू किया गया है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए और इसके बाद आपको करना चाहिए, यानी जो आप करें वो आपको पता हो, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए जैसे मैं आपको बता दूँ दोस्तों, जैसे अगर हम कोविड महामारी के दौरान मानव पूंजी निर्माण की बात करें तो इस तरह से आपको पहले मानव पूंजी निर्माण का अर्थ लिखना है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, इस तरह से आपको करना है। उसके बाद कि मानव कोविड नाइन्टीन के दौरान मानव पूंजी निर्माण में क्या प्रभाव पड़ा, ये आपको लिखना है, ठीक है, इसके कारण बताने हैं आपको, ठीक। इसी तरह अगर हम कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान मनरेगा ने क्या रोल अदा किया, इसके बारे में अगर देखें तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, <clears throat> आपको मनरेगा के बारे में पता करना है, मनरेगा क्या है, ठीक है, ये सारी चीज़ आपको पता होनी चाहिए। ये लिखने के बाद, ठीक है, फिर आपको मनरेगा का क्या योगदान रहा कोविड नाइन्टीन की के वजह से। जैसे लोग गांव चले गए दोस्तों, तो गांव में बहुत से लोगों को मनरेगा के द्वारा काम दिया गया जिससे वो अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा कर सके। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए और जो भी प्रश्न आपसे पूछे जाएं उन सभी प्रश्नों को उत्तर आप आसानी से दे सकेंगे यदि इसको आप लिखते समय सही प्रकार से समझकर और ध्यानपूर्वक लिखें, सिर्फ कॉपी पेस्ट ना कर दें। आई होप आप सभी समझ गए होंगे दोस्तों। ठीक इसी प्रकार से जिन भी छात्र छात्राओं का पॉलिटिकल साइंस में होगा, किसी का हिस्ट्री में होगा, किसी के मैथ में होगा, किसी के साइंस में होगा, तो वो जो भी आपको प्रोजेक्ट मिला है, जो भी प्रश्न मिला है, तो उसे समझ के लिखें, सिर्फ कॉपी पेस्ट ना कर दें, ठीक है। क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए अब ठीक इसी तरह class 9th में भी पेपर, class 9th की अगर हम बात करें तो class 9th में साइंस का भी प्रैक्टिकल मिला है। तो दोस्तों साइंस में प्रैक्टिकल में कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं। जैसे एग्जांपल के लिए हमारे पास दोस्तों जो क्वेश्चन आया हुआ है वो क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, मैं एक बार जूम कर दिखा दूँ आपको। जैसे देखिए यहाँ पर लिखा है कि सादे पानी और बर्फ़ के ठंडे पानी में कागज़ और एल्युमिनियम फॉयल पेपर से बनी नावों को तैरने डूबने का निरीक्षण करना, है ना। दूसरा है विभिन्न सतहों पर विभिन्न सामग्रियों की गेंदों को उछालना।
चना, राजमा या कोई साबुत दाल पानी में भिगोएं और उसका निरीक्षण करें। अब निरीक्षण कैसे करना है, उनके आकार में परिवर्तन, यानी अगर आपने चना भिगोया है तो उसका आकार कैसा बदलता है, राजमा भिगाया है तो उसका आकार कैसा होता है, छोले भिगाए हैं तो उसका आकार कैसा होता है, वो बढ़ता है सिकुड़ता है, वो सारा आपको मेज़र करके लिखना है सही तरीके से एक प्रकार परीक्षण, क्योंकि आपके पास टाइम है दोस्तों पाँच जुलाई का, तो आसानी से इन प्रश्नों को आराम से कर सकते हैं, है ना। किसी प्रकार से गूगल का सहारा भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप खुद करें और खुद इसका प्रोजेक्ट करें तो आप बहुत सही प्रकार से इसको उत्तर भी दे सकते हैं, क्योंकि जो भी आप लिखेंगे दोस्तों उसका उत्तर आपको देना होगा। ये प्रैक्टिकल में लिखा गया है पेपर में, ठीक है। अब रंग में क्या बदलाव होता है, चना अगर भिगो तो उसमें कैसा, क्या, कौन सा रंग बदलता है, अगर सफ़ेद चने भिगा दो कौन सा रंग बदलता है, ठीक है, कोई अन्य विशेषता रही इसके बारे में पूछा गया है। ठीक इसी प्रकार से यहाँ भी दोस्तों कोविड नाइन्टीन के बारे में पूछा गया है कि विश्व स्तर पर कोविड नाइन्टीन एक विनाशकारी बीमारी के रूप में उभरी है, इस बीमारी के लक्षण, रोकथाम के उपाय एवं कोविड नाइन्टीन के पश्चात होने वाले प्रभावों का पता लगाएं, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो आसानी से जो छात्र है तो उसका प्रश्न का हल कर सकते हैं। अगर प्रश्न को हल करते समय दोस्तों कोई भी परेशानी है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सअप व्हाट्सअप कर सकते हैं या आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं दोस्तों, आपको उत्तर दिया जाएगा, कमेंट में ज़रूर दिया जाएगा, ठीक है। तो इससे लेकर कोई परेशानी ना हो, आप परेशान ना हो, बस आप जो भी करें उसको सही प्रकार से करें दोस्तों, बस सोच समझ के करें, ठीक है। मैथ के क्वेश्चन भी वैसे हैं दोस्तों, मैथ के क्वेश्चन में देखता हूँ डाइस का क्वेश्चन दिया गया है, पासे का क्वेश्चन दिया गया है, तो आप इसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, इसे लिख सकते हैं और अच्छे नंबरों से पास हो सकते हैं दोस्तों। और रही बात दोस्तों एग्जाम्पल के लिए बात की किस पेपर करना है, तो दोस्तों ऐसी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है कि कौन सा पेज उपयोग करना है, बशर्ते आप दोस्तों ए फोर सीट का प्रयोग कर सकते हैं और ए फोर सीट में आप लाइनिंग वाले पेपर का आराम से प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन जो आप सोल्व करें दोस्तों उसके क्रम अनुसार करें, सही से करें, क्वेश्चन में ज़्यादा काटी पीटी ना करें, ठीक है, साफ़ सुथरी राइटिंग में करें। और प्रोजेक्ट दोस्तों जो है साफ, क्योंकि जो हमारा प्रोजेक्ट होता है वो हमारा मूल्यांकन के तौर पर होता है कि जो छात्र है और जो छात्राएं हैं किस आधार पर है, वो एक प्रकार से हमारा चरित्र का मूल्यांकन होता है, इसलिए प्रोजेक्ट दिया जाता है और इसी के आधार पर हमें पास किया जाएगा, ठीक है। एक बार फिर मैं आपको बोल देता हूँ दोस्तों, जो भी प्रश्न करें आप उसे सही से करें, सोच समझ के करें, ठीक है, और उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। आप गूगल का भी प्रयोग कर सकते हैं, बुक्स का भी प्रयोग कर सकते हैं, परंतु डिक्टो कॉपी ना करें, करें लेकिन आपको उसके बारे में पता होना चाहिए, जो क्योंकि आपसे इससे प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं। आई होप दोस्तों आपके सभी डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद।